आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी का जम्मू कश्मीर दौरा कई माईनों में खास होने वाला है प्रदान में प्रदान मोदी जम्मू कश्मीर के सामबा जिले के पल्ली गाउ के लोगों को कई सौगात देने वाले हैं प्रदान यहां पात सो किलो वाट के सौर उर्जा सइद्र का उधगाटन करेंगे ये देश की पहली कार्बन न्यूटरल पंचायत होगी जहां सौर उर्जा से रोशनी मिलेगी इसके साथ ही पीए मोदी 850 मेगवाट के रतले और 540 मेगवाट के क्वार हाइडरो प्रोजेक्ट की आधार शीला रखेंगे इसके अलावा पीए मोदी, बनिहाल, काजी, गुंड, रोट सुरंग का भी उद्घाटन करेंगे 24 एप्रिल को राष्ट्रे पंचायती राजदिवस के मौके पर पीए मोदी का 17 किलोमीटर दूर पल्ली गाउं में एक सभा को संबोधत करने का भी कारिक्रम है पीए मोदी की सौगात 500 किलोवाट्स और उर्जा संयंत्र का होगा उद्घाटन देश की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत होगी 850 मिगवाट के रतले हाइडरो प्रोजेक्ट की रखेंगे आधार शिला किष्टवार में चेनाव नदी पर बनेगा हाइडरो प्रोजेक्ट बनिहाल काजी गुंड रोड सुरंग का उद्घाटन 8.45 किलोमिटर लंबी है सुरंग 31 करोर की लागत से बनी सुरंग बनिहाल काजी गुंड के बीच दूरी होगी कम समय की भी होगी बचत पीएम मोदी के जम्मू कश्मीर दौरे से ठीक पहले सुरक्षा बलो ने आतंकियों की बरी साजश को नाकाम कर दिया था ये आतंकी हमला जम्मू के सुजवा में CISF की गारी पर हुआ था इस गारी में करीब 15 जवान मौजूद थे इस हमले में दो आतंकियों को मार गिराया गया था हमले में CISF के एक अफसर भी इस घटना में शहीद हो गये थे इस मामले में DGP का कहना था कि पीएम मोदी की यात्रा को बाधित करने के मकसद से ये एक बरी साजश हो सकती थी दरसल आर्टिकल 370 हटने के बाद प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का ये पहला जम्मू कश्मीर दौरा होगा इससे पहले पीएम मोदी ने 2019 को राज़ौरी में और 2021 में नौशेरा सेक्टर में सेना के जवानों के साथ दिवाली मनाई थी इसलिए पीएम की ये यात्रा हर लिहाज से काफी एहम मानी जा रही है ब्यूरो रिपोर्ट प्राइम टीवी तो केंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए जुल हाजर होंगे आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार